हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है मुझे कि आप लोग भी अच्छे ही होंगे और अपने अपने कामों में बिज़ी भी होंगे। तो बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है और मौसम बहुत ही ख़राब है, एकदम अंधेरा सा छाया हुआ है। तो रोज़ ही ऐसे ही रहता है मौसम। तो सोचा कि लाओ आज कुछ कर ही लें, कई दिन से कुछ कर नहीं पाए हैं। तो फ्री में कैसे हम लगाते हैं अपने प्लांट्स और कैसे नीचे कंपो कंपोस्टिंग होती रहती है और ऊपर से प्लांट्स हमारा तैयार हो जाता है, हार्वेस्टिंग देने लगता है, वही आप लोगों से शेयर करेंगे। जो हमारा फ्री का कार्डबोर्ड का डब्बा होता है दफ्ती वाला, उसमें हम आज लगाएँगे प्लांट्स और नीचे जो क्यारियों में पत्तियाँ गिरती रहती हैं वो उसी को आज भरेंगे नीचे और किचन वेस्ट को भी। तो कितने अच्छे से देखिए फ्लावरिंग होती है और फ्रूट फ्रूटिंग भी होती है बहुत ही अच्छे से। कैसे सेम बनने लगी हैं फ्रेंड्स, ये भी एकदम फ्री का है। कुछ ज़्यादा बहुत बहुत ज़्यादा हम पैसा नहीं खर्च करते हैं अपने गार्डनिंग में। बस शौक़ होना चाहिए गार्डनिंग करने के लिए, शौक़ होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो कुछ नहीं कर पाएँगे हम लोग। जिस चीज़ का शौक़ होता है फ्रेंड्स तो वही काम हम लोग मन लगा के कर पाते हैं। और मुझे बहुत ही शौक़ है पेड़ पौधों का और ये फ्रूटिंग का भी, जो फ्रूट्स फ्रूट्स वाले प्लांट्स होते हैं। तो ये हमारा फ्री वाला कार्डबोर्ड का डब्बा है जो हमारी दुकान पे बहुत ज़्यादा से रहते हैं। तो ये वेस्ट रहता है, इसका कोई यूज़ नहीं है, इतना ज़्यादा होता है, ये बिक जाता है ऐसे ही। तो इसमें आज हम नीचे जो भरेंगे वो आप लोग भी देखें, जो किचन वेस्ट से हमारे निकलता है, किचन में सब्जियों का छिलका, फ्रूट का छिलका, और नीचे यही सब भर के और जो क्यारियों में हमारे पत्ते निकलते हैं, ये जो टहनियाँ काटी हैं, कटिंग करके निकाली हैं फ्रेंड्स, तो ये हमारे गार्डन का वेस्ट है। ये सब निकाला है अपने क्यारियों से और किचन से। और ये गन्ने का है जो गन्ना चूसते हैं, और ये बहुत ही अच्छा होता है गन्ने वाला भी और किचन वाला भी वेस्ट। और जो क्यारियों में निकला है और जो पीपल का पत्ता ऊपर से गिरा है, तो पीपल का पत्ता बहुत ही अच्छा होता है गार्डनिंग में, बहुत काम आता है फ्रेंड्स। तो ये सब काम करें बारिश में तो ग्लव्स ज़रूर पहन लें जो भी आपके पास हो, तो इससे हाथ भी अच्छे बचे रहेंगे, सेफ रहेंगे, फंगस वगैरह और ये रहता है सब बारिश में। तो फ्रेंड्स ये हमने भर लिया है अपने किचन का वेस्ट, क्यारियों में जो सफाई थोड़ी की है वो सब है, जो प्लांट से निकाले हैं अपनी सफाई की है, पत्तियाँ निकली हैं, तो ये सब डालेंगे पूरा इसमें। तो ये फ्री का हमारा है पूरा, कुछ भी नहीं है इसमें। और ये क्यारियों में वो जो पत्तियाँ गिरती रहती हैं बहुत ढेर सारी हमने निकाली हैं, रखी हैं निकाल के।
तो ये बहुत ही अच्छा रहता है फ्रेंड्स, ये फ्री का नीचे कंपोस्टिंग होती रहेगी, फ्री का हमें खाद मिल जाएगा और उसमें प्लांट्स जो लगाएँगे वो भी अच्छे से चलेंगे, हेल्दी रहेंगे और हमें अच्छे से फ्रूटिंग भी देंगे। तो जब हम हार्वेस्ट करते हैं फ्रेंड्स तो कितना अच्छा लगता है, कितना मज़ा आता है। तो थोड़ा मेहनत करना चाहिए हम लोगों को, तो सफाई भी हो जाएगी और हमारे लिए फ्री में ये सब बन जाएगा। खाद और फ्री में प्लांट्स हमारे जो क्यारी में डालते रहते हैं, बीज वो निकलते हैं, ढेर सारे प्लांट्स बन जाते हैं। तो थोड़ी सी मिट्टी ऊपर से डाली है हमने, यही क्यारी में से ले ली है। मिट्टी इस टाइम नहीं है हमारे पास ज़्यादा, क्यारी में से थोड़ी निकाल के इसमें डाल दी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितने ज़्यादा से मिर्च के प्लांट्स और भी ज़्यादा थे तो हमने निकाल दिए हैं थोड़े, क्या करेंगे इतने ज़्यादा प्लांट्स। तो अभी भी ढेर सारे हमारे पास हैं। तो ये बड़े बड़े से हो गए हैं, लगाया ही नहीं है, कहीं जगह भी नहीं थी, तो सोचा कि इसी में लगा दें। और बहुत ज़्यादा कचरा, बहुत ज़्यादा कचरा भी हो गया है, तो उसको भी हम इसी में भर के ये प्लांट्स लगा दें। तो फ्री में हमारा कंपोस्टिंग भी हमें मिल जाएगी और ज़्यादा मिट्टी भी नहीं लगती है, मिट्टी कम होती है हमारे पास। तो ये फ्री के प्लांट्स हैं, कितनी अच्छे से इसमें रूट निकली है, तो इसमें लगाएंगे फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी रूट बन गई है इनमें। तो ऐसे फ्री में बन जाते हैं छोटे छोटे से प्लांट्स हमारे, सैपलिंग तैयार हो जाती है। तो ऐसे ही लगाया करते हैं फ्रेंड्स। टमाटर की बहुत सारी है, ढेर सारी ऊपर लगाया है टमाटर भी। तो देखिए ढेर सारे प्लांट्स हम लगा देंगे तो कोई ना कोई तो हेल्दी निकल ही जाएगा, उसको रख लेंगे, बाकी निकाल देंगे। जो जिसकी ग्रोथ अच्छी होगी उसको रखेंगे, जिसकी ग्रोथ अच्छी नहीं है उसको निकाल देंगे। तो एक दो ही प्लांट प्लांट्स इसमें रखेंगे हम, तभी अच्छी ग्रोथ होती है और तभी अच्छे से फ्रूटिंग भी होती है फ्रेंड्स। तो इसमें फंगीसाइड भी डाला है हमने, तो दिखा नहीं पाए हैं आपको क्योंकि मिट्टी बहुत गीली है, क्यारी और सब बारिश से भरी हुई है, गीली हुई मिट्टी है सारी, जो बारिश से सब गीला हो गया है बहुत। तो ये हमने लगाया है फ्रेंड्स, तो जब ये लग जाएंगे तो दिखाएंगे, आपसे शेयर करेंगे। तो ऐसे ही भर के सारा वेस्ट मटेरियल और ऐसे ही थोड़ी सी मिट्टी डाल के लगा देते हैं फ्रेंड्स। मिट्टी ज़्यादा जितनी भी हो कम ही होती है, ज़्यादा मिट्टी नहीं रहती है, तो ये बहुत ही अच्छा है। कम मिट्टी जिसके पास हो तो ऐसे ही अपने घर का कचरा भर दें, इधर उधर फेंकने से तो अच्छा है फ्रेंड्स, जो नीचे कंपोस्टिंग भी होती रहेगी। और ये देखिए ये मैरीगोल्ड का है, बीज से बहुत ढेर सारे तैयार हुए हैं, तो इसको भी इसमें लगा देंगे। बहुत बहुत ही अच्छी से रूट इसकी निकली है। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे, मिट्टी गीली भी है हमारी, लेकिन फिर भी डाल देंगे थोड़ा पानी। और बारिश होने वाली भी है, बहुत ज़्यादा ख़राब है मौसम, बादल एकदम छाए हुए से हैं फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.